आप सभी एक बार मिला लें आप लोगों के कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं और कितने क्वेश्चन आप लोगों के सही नहीं हो रहे हैं, किस किस के ऑप्शन में आप लोगों को करेक्शन लग रहा है वो आप लोग जो है इस comment बॉक्स में नीचे comment कर दें। हेलो गाइज, मैं हूं देव, आप देख रहे हैं the science club Dausa YouTube channel. The science club Dausa YouTube channel पर मैं देवेंद्र आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। तो गाइज 16 अक्टूबर को आप लोगों ने BSc nursing की एंट्रेंस एग्ज़ाम दे दी है। एंट्रेंस एग्ज़ाम देने के बाद अब आप लोग घर पर हैं और बिल्कुल आप लोग जो है बैठे हुए हैं और वेट कर रहे हैं हमारे कितने क्वेश्चन सही हुए, हमारे कितने क्वेश्चन गलत हुए, किन किन क्वेश्चन में हमको जो है बोनस मिलेगा, हमें कौन सी गलती नहीं करनी है, कितने नंबर वालों को कॉलेज मिलेगी, कितने नंबर वालों को प्राइवेट मिलेगी, कितने नंबर वालों को गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगी, हमारी आंसर की के हिसाब से हमारे कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, जो हमको सर ने बताए हैं या जो हमने पढ़े हैं उसके हिसाब से हमारे कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, क्या आंसर की जो है दोबारा से आपकी वापस आएगी या नहीं आएगी। तो इन सारे क्वेश्चनों के जवाब आप लोगों को इस वीडियो के अंदर मिलने वाले हैं। साथ ही आप लोगों की जो आंसर की है वो कब आने वाली है या कब आ गई और आप लोगों को कहाँ पर मिलेगी, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। तो गाइज वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखें और जो लोग भी चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक नहीं किया तो गाइज वीडियो को लाइक करें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन ये है हमारा, सबसे पहला क्वेश्चन, सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि हमने जो भी क्वेश्चन हमारे बताए गए हैं उनमें से हमारे कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं और कितने क्वेश्चन गलत हो रहे हैं, इसका आप लोगों को बताना है। तो सबसे पहले तो आप comment बॉक्स में ये बता दीजिए कि हंड्रेड में से आप लोगों के कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, किसी के पचास हो रहे हैं, किसी के साठ हो रहे हैं। तो आप सभी को जब आप comment करेंगे तो आपका comment का रिप्लाई आपको मिल जाएगा। साथ ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे मैंने अपने व्हाट्सअप नंबर दे रखे हैं, उस पर आप लोग मुझे मैसेज कर सकते हैं, या फिर मैंने व्हाट्सअप ग्रुप की लिंक नीचे दे रखी है, तो आप लोग जाइए व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ जाके ज्वाइन हो जाइए। वहाँ जाकर आप अपने डाउट जो है पर्सनली पूछ सकते हैं, because मैं दस बजे से चार बजे तक आप सभी को पता है कॉलेज में रहता हूँ। अब आप लोगों से एक ज़रूरी सूचना कि आप अगर दौसा या जयपुर के आसपास रहते हैं या उनकी कॉलेज देखना चाहते हैं लाइव जाके, तो मैं अब जाऊंगा कॉलेज, तो मैं आप अपने कॉलेज का एक व्लॉग बना लूँगा। अगर आप comment करते हैं कि सर एक बार हमको नर्सिंग कॉलेज दिखा दीजिए, क्या क्या होता है, क्या क्या सुविधा नहीं होती है, सारी चीज़ें मैं, और साथ ही अपने मेरे जो भी क्लास के क्लासमेट्स हैं उन सभी से आप लोगों को बताऊंगा कि नर्सिंग करते टाइम आप लोगों को किस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए और आप लोग जो है किस चीज़ का ध्यान रखें, कौन कौन से सब्जेक्ट को अच्छे से पढ़ें। अगर आप comment करते हैं तो मैं आप लोगों को अच्छे से, मेरे क्लासमेट्स, मैं सभी हम जो है ग्राउंड में बैठ के आप लोगों के क्वेश्चन के जवाब देंगे। तो आप लोग अपने जो भी क्वेश्चन है वो जवाब क्वेश्चन कर दीजिए, आप लोगों के जवाब जो है आप लोगों को वहाँ पर मिल जाएंगे। तो मेरे जितने भी फ्रेंड्स होंगे, मेरी क्लास के सभी स्टूडेंट्स से मैं आप लोगों की बात करवाऊंगा, सभी से मिलवाऊंगा कि हम कैसे क्या bsc nursing कर रहे हैं, कौन काउंसलिंग से आया, कौन डोनेशन से आया है, किसने कितनी पेमेंट की, किसने कितनी पेमेंट नहीं की, कौन कहाँ से आया है, उन्होंने अलॉटमेंट लेटर कैसे किया, उन्होंने जो है कैसे कॉलेज भरी, सारी आप लोगों को जानकारी मिलेगी। तो उनसे आपको थोड़ा अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा। मैं अकेला बताऊं उससे बढ़िया कि मेरी क्लास के जो पचास स्टूडेंट है वो अगर आप लोगों को अलग अलग जानकारी देंगे तो I think आप लोगों के लिए बहुत सारी जानकारी आप लोगों को मिल जाएगी। आपके सारे क्वेश्चनों का जो डाउट है, आप लोगों को जितने भी क्वेश्चन है वो सारे आप लोग comment बॉक्स में comment कर दीजिए। नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को जो है मेरे कॉलेज के जितने भी स्टूडेंट हैं सभी से आप लोगों के क्वेश्चन के रिप्लाई करवाऊंगा, ठीक है ना। तो अगर आप चाहते हैं कि मैं जाऊं कॉलेज में, और कॉलेज तो डेली जाता हूं, लेकिन आप चाहते हैं तो मैं उनके साथ में व्लॉग बनाऊंगा या उनके साथ में कोलेब्रेशन करेंगे, उनसे बात करेंगे और उनसे आप लोगों के क्वेश्चन के डाउट जो है वो सॉल्व करवाएंगे। अगर आप चाहते हैं तो comment बॉक्स में नीचे comment कर दीजिएगा। दूसरी बात यह है कि अब हमें क्या करना, answer key में हमें मिलान कर लेना है कि हमारे कितने क्वेश्चन बैठ रहे हैं। तो आप लोग comment बॉक्स में comment करके बताएं आप लोगों के कितने नंबर बन रहे हैं एक बार। तीसरी बात, आप लोग प्राइवेट कॉलेज लेना चाहते हैं या गवर्नमेंट कॉलेज लेना चाहते हैं, ये भी आप लोगों को बताना है, ठीक है ना। आप लोगों के देखिए I think 50 plus number वालों को गवर्नमेंट कॉलेज आसानी से मिल जाएगी। आप लोग इस चीज़ को ध्यान में रखें कि प्लस 50 प्लस नंबर वाले जितने भी स्टूडेंट हैं सभी को यहाँ पर गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगी। लेकिन अगर एसटी या एससी कैटेगरी का है, कोई भी स्टूडेंट है जो एससी या एसटी कैटेगरी का है, मान लेते हैं कोई स्टूडेंट है जो कि एसटी कैटेगरी का है, हम यहाँ पर लिखते हैं एसटी कैटेगरी का 48 नंबर है, तो भी उसको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगी भाई, टेंशन नहीं करना, ठीक है ना। तो भी आप लोगों को गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगी। अगर कोई गर्ल्स है और उसके 46 नंबर आ रहे हैं और एससी कैटेगरी से हैं तो टेंशन मत कीजिए, आप लोगों को गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा, ठीक है ना। बट ओबीसी जनरल और ईडब्ल्यूएस में है तो भी आप लोगों को मिल जाएगा, बट ओबीसी जनरल में आप लोगों की कट ऑफ जो है थोड़ी बढ़ जाएगी। जैसे जनरल में 55 प्लस वालों को 55 प्लस वालों को गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा। साथ ही अगर मैं बात करूँ ओबीसी की, तो ओबीसी में आप लोगों को जो कॉलेज मिलेगी वो I think 52 plus आप लोगों को जो है यहाँ पर गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगी। तो मेरी क्लास में जो है ओबीसी के भी हैं, एससी, एसटी, एमबीसी, ईडब्ल्यूएस सारे स्टूडेंट हैं। किसने कितना डोनेशन दिया, किसने कितनी फीस भरी, किसको फीस जो है रिफंड भी हो गई, क्योंकि आप सभी को पता है आप, आप लोगों की जो scholarship है ना, एससी, एसटी और एमबीसी वालों की scholarship तुरंत आ जाती है। जैसे आप scholarship का फॉर्म भरेंगे तो उसके एक महीने बाद आप लोगों की scholarship आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगी। तिहत्तर हज़ार रुपये आप लोगों की scholarship आ जाती है। और सत्तर हज़ार रुपये आप लोगों की फीस लगती है, दस हज़ार रुपये आप लोगों से एक्स्ट्रा लेते हैं, अस्सी हज़ार रुपये फीस लेते हैं जो भी काउंसलिंग से जाता है। आप लोग ध्यान रखें, जो भी काउंसलिंग से जाएगा अस्सी हज़ार रुपये फीस लेंगे, जिसमें से सत्तर हज़ार रुपये फीस होगी, प्लस दस हज़ार रुपये आप लोगों से एक्स्ट्रा लिया जाएगा। वो बस का चार्ज भी हो सकता है, कॉलेज का चार्ज भी हो सकता है, कुछ भी आप लोगों से बना के, और अस्सी हज़ार रुपये लेंगे जो काउंसलिंग से जाएगा। उसके बाद में आप लोगों को भरना होगा, जैसे एस टी का है, एस सी का है, और यहाँ पर अगर बात करें ओबीसी में, ओबीसी में अगर वो बीपीएल से है, साथ ही एमबीसी कैटेगरी से है, तो आप सभी जो है वहाँ जाकर अपना क्या भरेंगे, scholarship का फॉर्म भरेंगे और एक महीने के बाद आप लोगों की जो scholarship है वो आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगी। तो ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है किस किस की scholarship आ गई है, किस किस की scholarship अभी अटक रही है। तो इसके ऊपर मैं आप लोगों को कॉलेज में जाकर फुल वीडियो बनाने वाला हूँ अगर आप comment करते हैं, क्योंकि अगर मैं अपने कॉलेज के सारे दोस्तों से आप लोगों के क्वेश्चन करवाऊंगा तो I think आप लोगों के ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। तो आप comment बॉक्स में comment करें। अब बात रही answer key की, तो देखिए answer key के अगर बारे में मैं बात करूं तो देखिए आज ऑफिशियल नोटिफिकेशन तो नहीं आया, बट I think आज शाम तक आप लोगों की जो है answer key यहाँ पर डलने वाली है, क्योंकि आप सभी को पता होगा कि BSc nursing entrance exam पिछली बार लगी थी 25 जनवरी को और इस बार लगा दी 16 अक्टूबर को। तो I think आप समझ गए होंगे कि कितना जल्दी, यानी कि I think लगभग लगभग तीन महीने पहले आप लोगों के एग्जाम को यहाँ पर करवा दिया गया है। और एग्जाम को अगर इतनी जल्दी करवा दिया गया है तो अब हम जो नर्सिंग कर रहे हैं स्टूडेंट हैं, इनकी एग्जाम पहले लगी थी अप्रैल में, लेकिन अब इस बार फरवरी में हमारी एग्जाम लगा दी गई है। तो आप लोगों की फटाफट से काउंसलिंग करवाई जाएगी। फटाफट से काउंसलिंग करवाने के बाद अलॉटमेंट लेटर जारी करके आप लोगों को कॉलेज में भेज दिया जाएगा। अब एक बात बताऊं तो जिस कॉलेज में मैं अभी पढ़ रहा हूं उस कॉलेज में अब जो तुम एडमिशन लोगे ना, उससे पहले डोनेशन वाले एडमिशन लेके सीट हमारी बुक हो चुकी है। तो हमारे जो, हमारा जो जूनियर बैच है वो भी यहाँ पर जो है कॉलेज में आने लग गया है, और हमारा जो जूनियर बैच है वो डोनेशन से आके पहले सीट बुक कर चुके हैं। I think उनमें से बहुत सारे ने एग्जाम भी दी होगी, लेकिन उनकी तो सीट बुक है, ठीक है ना, उनकी सीट बुक है। तो अब रहे तुम काउंसलिंग वाले, तो काउंसलिंग वाले अब तुम्हारा जो है थोड़ा सा तुमको क्या करना पड़ेगा, अपने जो जितने भी डॉक्यूमेंट है सभी को अच्छे से कर लेना है, क्योंकि होता ही ऐसा है कि अब हम जिस कॉलेज में पढ़ते हैं उस कॉलेज में देखो पच्चीस स्टूडेंट तो गवर्नमेंट की तरफ से आएंगे, यानी काउंसलिंग की तरफ से, और पच्चीस जो है कॉलेज की तरफ से, क्योंकि पहले चालीस सीट थी, दस सीट और बढ़ा दी गई, पचास सीट कर दी गई है, ठीक है ना, पचास सीट कर दी गई है। तो पच्चीस तो काउंसलिंग की तरफ से, पच्चीस आएंगे डोनेशन की तरफ से। लेकिन हमारे बैच में हुआ ऐसा है कि बीस तो है काउंसलिंग के और तीस है डोनेशन के। तो ये पाँच क्या हुआ, क्योंकि इन्होंने जब काउंसलिंग करवाई, इन्होंने जब काउंसलिंग करवाई तो इनके या तो डॉक्यूमेंट्स कम थे या इन्होंने किसी कारण से कॉलेज छोड़कर गए, तो पाँच जो है उन्होंने डोनेशन से और ले लिए। लेकिन इन जो पाँच हैं इनका डोनेशन इन्होंने बहुत ज़्यादा हाई रखा है। जैसे मान लेते हैं कि एक लाख रुपए डोनेशन चल रहा था पहले, तो इन पाँच स्टूडेंट से डेढ़ लाख रुपए डोनेशन लेंगे। ये बात आप लोग कान खोल कर ध्यान रखें, ठीक है ना। तो I think आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि आप लोगों को क्या करना है क्या नहीं करना है, ये आज आप लोग समझ गए होंगे। आंसर क्या आप लोगों की डलने वाली है, तो आप comment बॉक्स में comment करें क्या आप लोगों को कॉलेज वाले स्टूडेंट से आपको जानकारी चाहिए या नहीं चाहिए, तो आप comment बॉक्स में comment कर सकते हैं। बाकी मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।